नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost पर। मैं हूं आपके साथ रितिका। आपने सड़क पर गाड़ियों के number plate D L, U P, H R से शुरू होते हुए देखे होंगे। इन सीरीज को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डी एल लिखा है तो ये गाड़ी दिल्ली की है, यूपी लिखा है तो ये गाड़ी यूपी की है। ऐसे ही बहुत सी सीरीज की गाड़ियां हजारों लाखों की संख्या में सड़कों पर दौड़ती नजर आती है। लेकिन अब जल्द ही आपको पूरे देश में नई सीरीज की गाड़ियां देखने को मिलेगी। इस सीरीज की शुरुआत बी एच से होगी। इस सीरीज के नंबर की गाड़ियां जिनके पास होगी उन्हें दूसरे राज्य में जाने के लिए आरसी ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आपको बताते हैं इस खास सीरीज के लिए कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, कितनी रकम का भुगतान करना होगा और दूसरे राज्यों में रजिस्ट्रेशन के नियम क्या होंगे। दूसरे नंबर प्लेट से किस प्रकार अलग है BH सीरीज की ये गाड़ियां। तो आपको बता दें, जिन लोगों के पास उन्हें दूसरे राज्य में किसी को गाड़ी बेचनी होगी तो उन्हें दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कराना होगा, चाहे वो किसी भी राज्य के हो। नई BH सीरीज शुरू होने के बाद उन लोगों को सबसे अधिक फायदा होगा जो ट्रांसफ़र वाली जॉब करते हैं। इस नई सीरीज के लिए ऐसे लोग आवेदन कर सकते हैं जिनके चार या चार से अधिक राज्यों में ऑफिस है। ये योजना स्वैच्छिक है, यानी आप अपनी मर्जी से नंबर प्लेट की सीरीज को बदलवा सकते हैं। किस रंग की होगी ये नंबर प्लेट और कैसे होगी नंबर की शुरुआत, तो आपको बताएं कि BH सीरीज की नंबर प्लेट काले और सफ़ेद रंग की होगी। सफ़ेद बैकग्राउंड पर काले रंग का इस्तेमाल करके नंबर लिखा होगा। बी एच से इसकी शुरुआत होगी और इसके बाद रजिस्ट्रेशन के साल का आखिरी दो अंक या फिर आगे के दो नंबर लिखे होंगे। अब आपको बताते हैं कितना टैक्स और कितने साल के लिए होगी ये सीरीज। तो बता दें, गाड़ियों के मालिक को दो या दो के गुणांकों में रोड टैक्स चुकाना होगा। पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। BH सीरीज के लिए 10 लाख रुपए तक की लागत वाले वाहनों के लिए 8 प्रतिशत, दस से 20 लाख रुपए तक की लागत वाली गाड़ियों के लिए 10 प्रतिशत और 20 लाख से अधिक की लागत वाली गाड़ियों पर 12 प्रतिशत रोड टैक्स तय किया गया है। इसके अलावा डीजल वाली गाड़ियों के लिए 2 प्रतिशत अतिरिक्त शुल्क और इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के लिए 2 प्रतिशत कम कर लिया जाएगा। अलग राज्यों में टैक्स की झंझट अब खत्म हो जाएगी। अभी अलग-अलग राज्यों में रोड टैक्स अलग-अलग है, लेकिन नई BH सीरीज के बाद ना तो गाड़ियों के दोबारा रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत होगी और ना ही आरटीओ ऑफिस के आपको चक्कर काटने होंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।